C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा पांच की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का 22 और आखिरी पाठ फिर चला काफिला प्रिष्ट 200 धनू का गाउं धनू की यहां आज दशेहरे का बड़ा त्योहार मनाया जाएगा सब रिष्टेदार अपनी अपनी बैल गाड़ियों पर सामान लाद कर लाए हैं धनू के बाबा परिवार में सबसे बड़े हैं इसलिए सभी त्योहार उन्ही के यहां मनाये जाते हैं इस त्योहार पर मामी आई यानि मा और चाची मिलकर गुड और पूरण पोली बनाती हैं पूरण पोली यानि चने की दाल की मीठी रोटियां साथ में तीखी कड़ी दिन में गपशप चलती है मगर शाम को महौल कुछ बदल सजाता है सब औरतें और बूरे बच्चे सामान बांधने लगते हैं आदमी लोग मुकादम के साथ मीटिंग के लिए बैठते हैं मुकादम यानि कर्ज वसूल करने वाले किस परिवार के उपर उसका कितना कर्जा बाकी है यह भी देखते हैं फिर शुरू होती है आगे की बातें मुकादम सभी गाउवालों को अगले छे महिनों में कौन से इलाके में जाना है यह भी बताता है साथ ही देता है खर्चे के लिए कुछ पैसे प्रिष्ट 201 जब से धनु को याद है तब से यही चलता आया है बरसात के पहले से दशेहरे तक गाउं के बड़े किसानों की खेतों में काम होता है इन खेतों में धनु के परिवार जैसे ही कई परिवार काम करते हैं इस कमाई से उनका इन महिनों का खर्चा चल जाता है पर बागी के कुछ महिने जब बरसात नहीं होती तब खेतों में भी काम नहीं होता फिर उस समय गुजारा कैसे हो इसलिए सब करजा लेते हैं इस करजे को चुकाने के लिए वे मुकादम के लिए काम करते हैं यह मुकादम शक्कर के कार खाने का दलाल है वे उन्हें गन्ने के खेतों में काम दिलवाता है बताओ क्या धनू के गाउं में सभी किसान अपनी जमीन पर काम करते थे? धनू के परिवार के पास अपने गाउं में कब काम होता था और कब नहीं क्या तुम कुछ ऐसे परिवारों को जानते हो जो खेती से जुड़े हैं और जिन्हें काम करने के लिए कुछ महीने घर छोड़ना पड़ता है प्रिष्ट 202 सोचो और पता करो अगर धनु के गाउं के लोग परिशानिया हो सकती हैं धनु के गाउं में जब बारिश नहीं होती तब खेती भी नहीं हो पाती क्या बारिश के पानी के बिना भी खेती की जा सकती है अब आगे कुछ महीने धनु उसके आई, बापू, चाचा उनकी दो बड़े बच्चे मामा मामी, उनकी दो लड़कियां और गाउं के 40-45 परिवार अपने घड से दूर रहेंगे छे महीने धनु और उसके जैसे कई बच्चे स्कूल नहीं जा पाएंगे धनु के घर में उसकी बूरी दादी एक चाची जो देख नहीं सकती और दो महीने की चचेरी बहन ही रह जाएंगे इसी तरह गाउं के अन्य कई परिवारों में भी बूरे और बीमार लोग रह जाते हैं धनु को अपनी दादी की बहुत याद आती है वे उसे बहुत प्यार जो करती है धनु हमेशा सोचता है कि उसके पीछे से दादी की देख भाल कौन करेगा पर धनु क्या करे सोचो जब धनु का परिवार और गाउं के लोग काम के लिए दूसरी जगह जाते हैं तब कुछ लोग गाउं में ही रह जाते हैं ऐसा क्यों होता होगा जब धनु और उसके जैसे कई बच्चे छे महिने तक गाउं छोड़ कर चले जाते हैं तब गाउं के स्कूल में क्या होता होगा तुमारे घर के लोग जब काम के लिए घर से बाहर जाते हैं तो बुजर्गों और बीमारों की देख भाल के लिए घर में क्या इंतजाम होता है दशेहरे के बाद परिवारों का यह काफिला अब गन्ने के खेतों और शक्कर के कारखानों के पास जोपणियां बना कर रहेगा अपनी जोपणियां ये गन्ने के सूखे पत्तों ओर रस निकले गन्नों से बनाते हैं सुभा के अंधेरे में उठकर घर के आदमी खेतों में गन्नों की कटाई करते हैं, बच्चे और औरतें गन्नों के गठर बांदते हैं, फिर उन्हें शक्कर के कारखानों में ले जाते हैं प्रिष्ट दो सौ तीन, कई बार धनू भी उनके साथ जाता है, कारखानों के बाहर कभी कभी दो तीन रातें बैल गाडियों पर गुजारने पड़ती हैं, तब धनू अपने बैलों के साथ खेलता है, यहां वहां घूमता है कारखाने पर अपने परिवार के हिस्से के गन्नों का वजन करवा कर धनू के बापू रसीद लाते हैं, जब जब मुकादम मिलने आता है, तब उसे यह रसीदें दिखा कर करजे का हिसाब रखा जाता है मुकादम अगले हफ़ते के खर्चे के पैसे भी दे जाता है, तब धनू की आई और मामी बच्चों को लेकर पास के गाउं के बाजार से हफ़ते भर का आटा तेल खरीदते हैं बच्चों के लिए एक आध लड़ू, सेफचने भी ले लती हैं, मामी धनू के लिए पैंसिल, रबड या कौपी भी खरीदती हैं, धनू मामी का लाडला जो है पर छेह महिने तो ये चीजें धनू के काम ही नहीं आपाती, वह स्कूल जो नहीं जा पाता मामी चाहती हैं, वह पढ़े और बड़ा होकर कुछ बने, उसे इस परिवार के साथ भटकना ना पड़े आज कल मामा मामी धनू के आई बापू से कहते हैं, अगली बार जब दशेहरे पर हम लोग गाउं छोड़ कर जाएंगे, तब धनू अपनी दादी और चाची के साथ रहेगा वह गाउं के बागी बच्चों की तरह स्कूल जाएगा, बीच में पढ़ाई नहीं छोड़ेगा, आगे पढ़ेगा और कुछ बनेगा प्रिष्ट 204, सोचो और बताओ मामी क्यों चाहती हैं कि धनू साल भर स्कूल जाए, पढ़े और कुछ बने जब तुम लंबे समय के लिए स्कूल नहीं जा पाते, तो क्या होता है? चर्चा करो और लिखो धनू 6 महिनों के लिए जहां गाउं वालों के साथ जाता है, क्या वहाँ पढ़ाई का इंतिजाम किया जा सकता है? बताओ कैसे? ऐसे कुछ और भी काम हैं, जिनके लिए लोगों को कई महिनों तक अपने घरों से दूर रहना पड़ता है किताब से और उधारन ढूंडो और लिखो अलग-अलग किसानों के जीवन में क्या समानताएं हैं और क्या फर्ख हैं? हम क्या समझे? तुमने कई पाठों में अलग-अलग तरह के किसानों के बारे में पढ़ा? अब एक तालिका बनाओ और उनके बारे में लिखो तालिका में पांच कॉलम बनाओ पहले में लिखो किसान का नाम दूसरे में उसकी खुद की खेती है सही या गलत का निशान लगाओ तीसरे कॉलम में वे क्या उगाते हैं? यह लिखो फिर चौथी कॉलम में उन्हें क्या परेशानिया आई? यह लिखो और आखरी कॉलम में कुछ और बताना चाहते हैं तो वह लिखो इस तरह से पाँच कॉलम होंगे किसान का नाम दूसरा खुद की खेती सही या गलत तीसरा क्या उगाते हैं? चौथा क्या परेशानिया आई? पाँचवा और कुछ जैसे दामजी भाई उनके बारे में लिखो या हसमुख उसके बारे में लिखो फिर चला काफिला अभी आप चुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का 22 और आखरी पाठ इसी के साथ यह पुस्तक भी यहां समाप्थ होती है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत